श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, भगवान शिव की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पे बनी रहे। शनिवार का दिन शनिदेव को समर्पित होता है और गुरुदेव द्वारा बताया गया उपाय है जो शनिवार के दिन करना है। ये उपाय उनके लिए है जिनके घर में धन नहीं रुकता है, आए दिन कलह कलेश होती रहती है, साथ ही उनके जीवन में बहुत सारी परेशानियाँ आ रही हैं जिनसे उनको छुटकारा नहीं मिल पा रहा है, जिनके घर में लड़ाई झगड़े अत्यधिक होते रहते हैं और कोई भी कार्य करते हैं उसमें उनको सफलता नहीं मिलती है। उसके लिए गुरुदेव ने बताया है कि इस उपाय को शनिवार के दिन वे कर लेते हैं तो उनके घर में लड़ाई झगड़े खत्म हो जाते हैं और व्यापार हो या बिजनेस हो या फिर नौकरी या कोई भी समस्या आपके जीवन में चल रही हो उससे आपको मुक्ति मिल जाती है। साथ ही माता लक्ष्मी की कृपा भी आपके ऊपर बनी रहती है। शनिवार का दिन शनिदेव का होता है और शनिदेव को कलयुग का न्यायाधिकारी देवता कहा जाता है। जो व्यक्ति शनिदेव को प्रसन्न कर लेते हैं उन पर शनिदेव की कृपा दृष्टि बनी रहती है। शनिदेव की कृपा दृष्टि से उस व्यक्ति के जीवन में कोई भी ग्रह खराब नहीं चलते हैं और शनिदेव की कृपा से उनके जीवन में सारे कार्य मंगल ही मंगल होते हैं। इस उपाय को करने के लिए आपको शनिवार के दिन चाहे तो आप सुबह इस उपाय को कर सकते हैं, चाहे आप शाम के समय भी इस उपाय को कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक पीपल का साफ स्वच्छ पत्ता लेना है और उस पत्ते पर आपको एक उड़द का दाना रखना है, साथ ही उस पर सात काले तिल रखने हैं और एक रुपये का सिक्का रखना है। उसके बाद किसी भी ऐसे मंदिर में जाना है जहां शनिदेव का मंदिर किसी भी पीपल वृक्ष के नीचे हो, उस स्थान पर आप जाएंगे और वहां पर आपको उस पीपल के पत्ते पर जो भी सामग्री आपने रखी है उस सामग्री को रखते हुए शनिदेव के सामने हाथ जोड़ते हुए उनसे प्रार्थना करेंगे और सारी परेशानियों को बताएंगे। साथ ही आपको एक शुद्ध सरसों के तेल का दीपक शनिदेव के सम्मुख जलाना है और थोड़ा सा सरसों का तेल शनिदेव के ऊपर भी समर्पित करना है। ऐसा करने से आपके जीवन में सारे कार्य मंगल ही मंगल होंगे। जो भी परेशानियों से आप परेशान होंगे वे परेशानियां आपके जीवन से दूर हो जाएंगी और शनिदेव की कृपा आपको मिलना प्रारंभ हो जाएगी। उम्मीद है बहुत ही अच्छे से आपको ये उपाय समझाने की कोशिश की है। उपाय अच्छे से समझ आया होगा। उपाय अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें।